सो ही गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। भाई झूठी के झूठ से तो हर कोई वाकिफ़ है कि कितना ज़्यादा वो झूठ बोलती है, किसी भी इंसान को जो है हस्बैंड बना लेती है। लेकिन अभी उसके साथ रहने वाली जो उसकी पड़ोसन है, जिसका चैनल है, वो भी एक्चुअली इसी के नक्शे कदम पे चल पड़ी है। और वो मैं क्यों बोल रही हूँ तो आप इस वीडियो को पूरा सुनिएगा तभी आपको पता लगेगा। वो मैं इसलिए बोल रही हूँ, किसी ने देखिए मुझे एक स्क्रीनशॉट भेजा जहाँ पे इसने एक शॉर्ट बनाया हुआ था और किसी ने इससे पूछा कि आप ऐसी शॉर्ट जो है अपने हस्बैंड के साथ भी बनाएं, हमें भी देखना है। तो वो जो मैडम है, जो इनकी पड़ोसन है, वो एक्चुअली उसको कमेंट करके बोलती है कि जी मेरी तो अभी शादी ही नहीं हुई। इसकी फ्रेंड जो झूठी है ना, उसने इनका अपनी पड़ोसन का पर्दाफाश तो तभी कर दिया था जब उनका बर्थडे था। जब ये उनके बर्थडे में गई थी, अगर आप वो इनकी वीडियो उठा के देखेंगे झूठी की, महा झूठी की, यहाँ पे ये अपनी पड़ोसन से जो है मिलवा रही थी, बता रही थी ये मेरी पड़ोसन है, ये मेरे सामने वाले घर में रहती है और देखिए बर्थडे हो तो ऐसे ही सेलिब्रेट करना चाहिए। और आइए मैं आपको इनके बच्चों से मिलवाती हूँ। ये दो इनके बच्चे हैं, एक्चुअली दो लड़के हैं इसके, जो इनकी पड़ोसन रहती है। लेकिन ये अपने आप को जो है दो बच्चों की माँ होके अपने आप को बोलती है कि मेरी तो अभी शादी नहीं हुई है। मुझे एक चीज़ यहाँ पे समझ नहीं आती कि इंसान इतना ज़्यादा झूठ क्यों बोलता है, जबकि उसको पता है कि सोशल मीडिया पे मेरा सब कुछ पड़ा हुआ है। क्या उसने वो बर्थडे वाली अपनी जो उसकी सहेली की वीडियो थी जो उसने बनाई थी, व्लॉग बनाया था, क्या इसने एक बारी भी ये नहीं देखा? और बोलते हुए एक बारी भी थोड़ी सी भी झिझक नहीं हुई? क्योंकि इंसान जब झूठ बोलता है ना तो क्या है कि वो काफ़ी चीज़ें सोचता है कि यार कहीं पता ना चल जाए, मैं ऐसा ऐसा झूठ बोल रहा हूँ, कहीं लोग ढूंढ ना ले, कहीं लोगों को पता ना लग जाए। और वो भी सोशल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे कभी भी झूठ जो है छिपता नहीं है। ऐसा ही जो है इनकी पड़ोसन के साथ हुआ। अब देख लीजिए ना, ये दो बच्चों की माँ होके अपने आप को बोलती हैं कि मेरी शादी नहीं हुई, तो इनकी बात पे कोई कैसे विश्वास कर लेगा कि जो इसने जो है फेवर में एक वीडियो बनाई थी कि हाँ ये बहुत अच्छी है, लोग ऐसा बोलते हैं, मैं इसको सात साल से जानती हूँ, जबकि झूठी की शादी सिर्फ तीन साल हुए हैं, तीन या चार साल हुए हैं, तो ये सात साल से कब से जानने लगी? कोई इनसे ये भी क्वेश्चन पूछे तो देखिए मुझे लगता है कि शायद ये भी झूठी की एक छोटी बहन ही है, ये झूठी पार्ट टू है। सोशल मीडिया पे अपने आप को ये बता दिया है कि मेरी अभी शादी नहीं हुई। बात कर लेते हैं जीजा जी की, जो अपने आप को जीजा जी जीजा जी बोलते हैं, जो सरेआम सबको जो है धमकियां देते हैं, मैं घुसेड़ दूंगा, मैं निकाल दूंगा। पहली बात तो उनकी वर्डिंग इतनी ज़्यादा गंदी है, पूछो मत। दूसरी बात यह कि आज उनकी एक वीडियो आई जहां वो बोल रहे थे कि मैंने तो ऐसा कुछ बोला ही नहीं था, जैसा कोई सवाल पूछेगा वैसे ही मैं जवाब दूंगा। तो लोग आपसे पता नहीं क्या-क्या सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन आपके पास जवाब एक भी नहीं है। और आज की वीडियो में जो है ना वो अपने आप को ये दिखा रहे थे कि काफ़ी लोग मुझे बोलते हैं कि मैं जो हूँ हिसार से हूँ, मैं यहाँ से हूँ, तो देखिए मैं वहाँ से नहीं हूँ, मैं राजस्थान से हूँ। ठीक है, ये चीज़ इनकी प्रूव होती है कि वो राजस्थान से हैं। अब आप आगे सुनिएगा। किसी ने एक चीज़ और बताई कि इनका कनेक्शन जो है इनकी पड़ोसन से है। अब इनका कनेक्शन इनकी पड़ोसन से कैसे है, ये पड़ोसन कैसे इस इंसान को जो है सोशल मीडिया पे लेके आई, झूठी के लिए मतलब लोगों को गालियाँ पड़वाने के लिए, उसके भाई को गालियाँ दिलवाने के लिए इसका एक कनेक्शन है। जो इनकी पड़ोसन है ना, एक्चुअली वो करती है ये सीरियल्स वगैरह में काम और सीरियल्स बनाना, ये जो हरियाणवी सॉन्ग्स वगैरह होते हैं उनमें एक्टिंग करना, ये सब चीज़ें वो करती है। तो उनका कनेक्शन ऐसे लोगों से है जो सिंगिंग करते हैं, जो एक्टिंग करते हैं, जो इस फील्ड में रहते हैं। और जो ये झूठी को अपने आप अपना जो है, झूठी जिसको अपना पति बताती रहती है, ये मेरे पति हैं, ये मेरे होने वाले कुड भी हैं, वुड भी हैं। पहली बात तो इसको देखो इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती। जैसा कि इसने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी है ना अपने होने वाले हस्बैंड की, कि ये सिंगिंग वगैरह करते हैं और वो सिंगिंग करके दिखा भी रहे थे। तो मुझे कहीं ना कहीं डाउट हुआ। और जो इसकी फ्रेंड की जो बर्थडे पार्टी थी ना, वहाँ पे भी एक इंसान ऐसा देखा गया है जिसकी दाढ़ी है, जिसने हाथ में कड़ा पहना हुआ है। अगर आप वो वीडियो गौर से देखेंगे तो आधी वीडियो निकल जाएगी, तब वो इंसान आपको वहाँ दिखेगा। इतनी ही हाइट है बिल्कुल, और ऐसी ही जो उसका बॉडी स्ट्रक्चर है सेम वैसा ही है। तो काफ़ी लोगों ने यही अंदेशा लगाया है कि ये इंसान जो है कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन है इनकी पड़ोसन से। दूसरी चीज़ ये, दो महीने पहले की जो है इनकी पड़ोसन की एक वीडियो है, वहाँ पे भी एक इंसान आपको दाढ़ी वाला दिखेगा, उसका जो साइड का जो फेस कट है ना वो सेम टू सेम वैसा ही मैच हो रहा है जैसे इसका। मैं इस चीज़ को कंफर्मेशन बिल्कुल कंफर्म नहीं कर रही कि ये वही इंसान है या नहीं, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है, जहाँ तक मैंने अज्यूम किया है ना, तो ये इन, इस इंसान को जो है इसकी पड़ोसन वाईटी पे लेके आई है। और झूठी का तो आपको पता है, रोज़ रोज़ नए नए पति बदलना, ठीक है। कभी किसी अगर डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाने गई है तो इस मैडम को जो है वन साइडेड लव डॉक्टर से हो जाता है, जबकि इसे पता है कि डॉक्टर जो है मैरिड है, उसकी जो है शादीशुदा ज़िंदगी पे क्या असर पड़ेगा, लेकिन इसको उस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको सिर्फ फ़र्क पड़ता है तो बस अपने से, ठीक है, कि हाँ मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे ये चीज़ ये मिलना चाहिए। फिर उसके बाद कभी किसी और को पति बताती है, कभी जुबिन नौटियाल को पति बताती है। तो मतलब इसको ज़रा सा भी एक परसेंट भी ये नहीं लगता कि मेरी इमेज यहाँ पे ख़राब हो रही है या अच्छी हो रही है। अब एक चीज़ आज की वीडियो में देख लीजिए, ये बार-बार जो है सब्सक्राइबर सर अभी तक गए नहीं हैं। ये सब्सक्राइबर सर तब, अ, सर तब से आए हैं जब से इसकी मम्मी जो है रात को इसको चेक करने आई थी। आपको पता है क्या इतने दिन तक कोई इंसान गुजरात से हिसार रुकेगा, वो भी होटल में रुकेगा? बहुत बड़ी सोचने वाली बात है। और दूसरी चीज़ ये कि लोग मुझे उल्टा बोलते हैं, ये मुझे जो है ये मुझसे प्रमोशन करवाना चाहते हैं इसलिए मुझे सामान देते हैं। तो एक बात बताओ यार, लास्ट टाइम भी सब्सक्राइबर सर ने बहुत सारा सामान दिया था, जहाँ पे जो है इनविजिबल टेप भी थी, सबको याद है, बहुत सारा सामान था। इसने कब उसका प्रमोशन वीडियो बनाया? क्या इसने कभी भी उन चीज़ों का जो भी वो दे के गए थे, इसने कुछ बुक्स भी दिखाई थी कि ये देखिए मुझे कुछ बुक्स भी दी हैं, और शायद रीड करने के लिए दिए, फिर इसकी ये पलट जाती है, ये बोलती है कि नहीं ये रीड करने के लिए नहीं दी, एक्चुअली ये तो प्रमोशन के लिए दी है, क्योंकि इसको खुद नहीं पता कि मुझे बोलना क्या है। तो इस उस चीज़ का प्रमोशन इसने आज तक क्यों नहीं किया कि वो एक्चुअली कोई प्रमोशन या कुछ ऐसी चीज़ें या बिजनेस उनका कुछ है ही नहीं, वो सिर्फ इसी के लिए आते हैं यहाँ पे। और कोई भी इंसान, नॉर्मल इंसान अगर कोई कोई किसी से प्रमोशन वीडियो बनवाएगा ना, पहली बात तो वो सिटी में इतने दिन नहीं रहेगा, ठीक है। दूसरी बात ये कि अगर इंसान को किसी से कोई काम निकलवाना है तो उसको जो है एज ए पेमेंट देगा या सामान देगा और उसका जो है काम वहाँ पे ख़त्म, ठीक है। इस तरीके से आवारागर्दी बिल्कुल नहीं करेगा, ऐसे घूमेगा फिरेगा कि आओ जी हम यहाँ मंदिर घूमने चल रहे हैं, चलिए जी बच्चे का हाथ पकड़ के आज हम ये कर रहे हैं। किसी को फ्री फोकट में कोई आज के टाइम में एक रोटी नहीं खिलाता, ठीक है, और वो इन्हें जो है खाना वाना खिला रहा है। तो इसके पीछे बहुत बड़ी जो है चीज़ हो सकती है कि ये अपने सब्सक्राइबर सर को जो है गुजरात का बताती है, तो वो जो इसका होने वाला पति है जो अब की अभी हुआ ही नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ, वो भी अपने आप को जो है बता रहा है कि मैं यहाँ पे जॉब करता हूँ। तो इस चीज़ का सब्सक्राइबर से सर से या उस आदमी का क्या कनेक्शन है। दूसरी चीज़ ये कि काफ़ी लोग तो यही अज्यूम कर रहे हैं कि हो सकता है ये जो सब्सक्राइबर सर है ये गांधीनगर या गुजरात से अपने आप को बोलता है, और वो जो इंसान यहाँ पे मुंह ढक के आया है वो इंसान हो सकता है कि वो सब्सक्राइबर सर ही क्यों ना हो। तो देखिए बहुत सारे यहाँ पे सवाल है लोगों के मन में, और जो इंसान अपना मुंह ढक के आया है वो बोल रहे हैं कि मैं अपना मुंह भी दिखा दूंगा, तो हाँ दिखाओ ना, तभी यही तो लोग चाहते हैं कि उसका मुंह ढक के आने के पीछे रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं उनकी इंस्टा आईडी या जिस तरीके की वो रागनी या जो भी चीज़ें टेंट वगैरह में जो वो करते हैं, जो वो ओपन प्लेटफॉर्म पे जो है गाना वाना जो सुनाना लोगों को जो वो करते हैं ना, कोई ना कोई इंसान उनको पहचान ही लेगा, क्योंकि वो ओपन पब्लिक में जो है गाने वगैरह गाते हैं, इस वजह से उनको मुंह ढक के यहाँ पे आना पड़ रहा है। लेकिन देखिए चाहे मुंह ढक के भी क्यों ना आए, कहते हैं ना बाल की खाल निकालना, तो इंसान कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से ढूंढ ही लेता है। अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि जो मैंने बातें बताई क्या ये इंसान वही है, क्या इसका कनेक्शन पड़ोसन से है, या फिर ये जो है खुद ही सब्सक्राइबर सर हैं जो कि इससे शादी करना चाहते हैं। कोई भी इंसान होगा ना इतने दिन अपने बीवी बच्चे छोड़ के जो है ऐसे आवारागर्दी नहीं करेगा जिस तरीके से ये इंसान जो है यहाँ पे कर रहा है इसके साथ। तभी इसकी मम्मी इसका भाई जो है इससे दूर रहते हैं, क्योंकि इसने पूरे घर की इमेज ख़राब कर रखी है। ओपनली किसी के साथ भी ये घूमती रहती है, इसलिए इसका भाई जो है इससे दूर रहता है। माँ इस पर शक करती है, माँ इसको रात को चेक करने आती है, और फिर ये क्या करती है, अगर माँ ने एक बार कुछ ऐसा काम कर दिया उसके बाद माँ बाप को ये ब्लेम करती रहती है, और इसीलिए ये माँ को यहाँ पर नहीं रखना चाहती। ये थी एक छोटी सी वीडियो आप सब लोगों के लिए, एक इन्फॉर्मेशन वीडियो ही थी। जैसा मुझे काफ़ी लोगों ने आके बताया कि इस इस तरीके से ये चीज़ें हो रही हैं, और ये जो इंसान है जो नकाब पोश है ये अपना नकाब इसलिए नहीं हटा रहा क्योंकि ये ऑलरेडी जो है यूट्यूब पे आ चुका है। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।